अगर एक रुपया खर्चा है मोबाइल पे तो BSNL होती तो चवन्नी का खर्चा आपका हो जाता। इस यही वजह है, आप BSNL में होके मोदी जी का फोटो लगा सकते हैं?
नहीं लगा सकते हैं।
जी, जियो लॉन्च के दिन का याद है मोदी जी का फोटो?
वो तो वो तो हमने कहा पहले।
एक बात याद रखिएगा, आज अगर BSNL अगर चल रही होती ना तो जियो का नाम और निशान नहीं होता। और जिस दिन रेलवे प्राइवेट हो गई ना तो वही गेट पे तराजू लेके लाला का आदमी बैठा होगा, भारत संचार निगम लिमिटेड। हर जगह आपको भारत या इंडिया लगा मिलेगा उस पीएसयू के नाम के पहले या बीच में। लेकिन आज उसी भारत को जब बेचा जा रहा है तो वो शख्स आके दोबारा गाना नहीं सुना सुनाता कभी, सौगंध मुझे इस मिट्टी की ये देश नहीं बिकने दूंगा, जनता ही खड़ा होकर रोड पे गा रही है। पर्दा हट गया ना कि अब सरकार किसको प्रमोट कर रही है, नजर नहीं आ रहा।
सर, प्रिय प्रधानमंत्री बोल रहे हैं ये पब्लिक सेक्टर यूनिट पैदा होता ही है मरने के लिए, कोई पैदा होते ही मर जाता है, कोई थोड़े दिन बाद मरता है। और तीसरी बात ये नहीं कही कि जो नहीं मरता उसको हम मार देंगे।
जो पैदा करता है उसको ही मरने का गम होता है, जो पैदा ही कुछ नहीं किया उसको क्या पता मरने का गम क्या होता है। पहले ये बताओ
आपका, आपका बात सही है, सही है आपका बात।
कि हम लोगों को अभी तक प्राइवेट नहीं किया जा सका। जाली में मुर्गा देखा है ना, अभी आपका नंबर नहीं आया, जिस दिन आ जाएगा उस दिन लड़, लड़ तो रहे, लोगों को ज्यादा फैसिलिटी मिलेगा तो जियो का क्या होगा मेरे
नंबर नहीं। हाँ सही बात बोले हैं, सही बात बोले हैं।
गोदी मीडिया का नाम सुना है ना, वो तो बहुत फेमस है। आपके यूनियन में भी गोदी यूनियन है, जो दो भाइयों की लड़ाई की बात कर रहे हैं ना, आपके यूनियन में लड़वा देंगे, ये कहेगा ठीक है। हाँ, मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए कि 2014 से पहले क्या ऐसी चीज थी जो उस वक्त की सरकार बेच रही थी, जो मोदी जी गाना गा रहे थे, और कौन सी ऐसी चीज है जो आज बच रही है, ये बताइए।
आज तो कोई चीज बच नहीं रही है। अभी आप
नहीं, उस वक्त क्या बिक, बिक रहा था मुझे ये बताइए। एक नैरेटिव सेट किया जाता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बारे में कि बहुत कामचोर हुआ करते थे, आज जब उनकी लगी है तो रोड पे चिल्ला रहे हैं। लेकिन इस भारत की जो गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉय है, अगर कोविड के टाइम में गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होते जो। दोस्तों नमस्कार, 2014 से पहले का मोदी जी का वो जुमला आपको याद होगा, ये देश नहीं बिकने दूंगा, सौगंध मुझे इस मिट्टी की। मोदी जी तो वो दोबारा से गाना नहीं गाते हैं, प्रसून जोशी ने उनके लिए लिख के दिया था, ना प्रसून जोशी नजर आते हैं, ना वैसा गाना प्रसून जोशी लिखते हैं, ना मोदी जी दोबारा कभी सुनाया आप लोगों को। लेकिन इस देश की जनता रोड पे उतर के वही गाना आज गा रही है। जंतर मंतर पे आप देखेंगे तो करीब करीब हर दिन कोई ना कोई पीएसयू हो, गवर्नमेंट हो, अलग अलग सेक्टर के एम्प्लॉयज हो, जो निजीकरण के दिशा में ये भारत सरकार यानी कि मोदी सरकार बढ़ चुकी है, उसके खिलाफ मोदी जी ने कहा था ना कि रेल नहीं बेचूंगा, कगार पे, बैंक ऑलमोस्ट गिराने वाला है, BSNL का क्या हाल है? मुझे एक बात की बड़ी खुशी है। सबसे पहली बात मैं आपसे ये पूछूंगा कि आपने यहाँ पे पोस्टर पे लिखा है कि 4G और 5G जल्दी लॉन्च किया जाए, लगता है ऐसा आपको?
ये तो अभी हमारा कर्मचारी को विश्वास है, इसलिए दिल्ली में आज आए हैं कि अगर ज़बरदस्त हम लोग जंग लड़ सकते हैं तो ये सरकार को फोर जी देना पड़ेगा। अब याद कीजिए टू जी और थ्री जी का टाइम में भी कर्मचारी लोग ये आवाज़ उठाए थे। हाँ, वो लोग देर कर रहे हैं, इसीलिए अदानी और अंबानी को मुनाफा कमाने के लिए ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि फोर जी देर करे। लेकिन शर्म का बात यह है,
अच्छा नहीं नहीं, मुझे एक चीज, रुकिए थोड़ा सा, मैं आप थोड़ा सा चाहता हूं कि लोगों तक आपकी बात पहुंचे। 4G और 2G अपने लिए मांग रहे हैं कि लोगों के लिए मांग रहे हैं?
हम लोग मांग रहे हैं लोगों के लिए, कस्टमर के लिए, क्योंकि अभी वो टू जी थ्री जी यूज़ कर रहे हैं, अगर फोर जी मिल जाते हैं, फाइव जी मिल जाते हैं, उनको ज़्यादा फैसिलिटीज मिलेगा, नया टेक्नोलॉजी है।
लोगों को क्या फायदा होगा? हाँ,
सबसे फायदा ये है, अगर वो अच्छा चीज़ नहीं है तो सदन में क्या क्यों ये लोग बोल दिया फाइव जी मिलेगा रिलायंस जिओ को? सरकार ने खुद बोला ना।
इसीलिए तो सरकार नहीं दे रही है, तो मैं आपके मुंह से कहलवाना चाह रहा था।
हाँ
लोगों को ज्यादा फैसिलिटी मिलेगा तो जिओ का क्या होगा मेरे मालिक?
हाँ, सही बात बोले हैं, सही बात बोले हैं। ये जिओ को विकल्प इसलिए वो नहीं जा रहे, इसलिए वो जो बोल रहे हैं BSNL को, आप एक कंपनी हो, अलग से लड़के लड़ो, हमारा हाथ बांध दिया टू जी और थ्री जी, ठीक है। बीटीएस का टेंडर था, उन्होंने ख़त्म कर दिया, बोला आत्मनिर्भर भारत, इसी का बोल करके वो हमारा टेंडर बातिल कर दिया। पर रिलायंस जियो, वोडाफोन, एयरटेल, इन लोगों के लिए आत्मनिर्भर भारत नहीं है। ये लोग सीमेंस, नोकिया का इक्विपमेंट खरीद कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। जब BSNL अपना पैसा से एक लाख टावर को जो टेंडर किया था, इसको ये सरकार ने बंद कर दिया। इसलिए
देखिए, मैं, मैं जो माइक लेके खड़ा हूं ना, मैं मुंह में ठूसने वाला नहीं हूं, मुझे हर डाटा मुझे पता है। जो पूरे रिलायंस की इंफ्रास्ट्रक्चर है वो BSNL के सेटअप पे ही आधारित है, ठीक है।
यस, you correct.
All the towers are being, uh, was used and being used by the Reliance, यानी कि जो जियो इसमें काम कर रहा है, जिसकी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर हो, यानी कि बिल्डिंग किसी और का, प्लास्टर जिसने कराया, पेंट करवाया, सोफा लगवाया और बैठने के लिए बाहर से बुला के उसको बिठा देंगे, बिल्डिंग वाला खुद नहीं बैठेगा उसमें।
ये, ये सरकार की पॉलिसी है, ये सरकार का पॉलिसी ये है, उन्होंने नाम दिया नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, मतलब सरकार का BSNL के इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करो और मुनाफा कमाने का मौका दो रिलायंस जियो का। ये सरकार का पॉलिसी है, हम इन लोग विरोध कर रहे हैं।
नहीं, आपको मैं एक, एक चीज यहाँ पे रोकूंगा, एक चीज आपको याद रखना पड़ेगा। आज आप वंदे भारत की जहां झंडे हिलाते लोगों को देख रहे हैं, लोगों मतलब मोदी जी को देख रहे हैं ना, वो वंदे भारत ट्रेन किसके पैसे से बनी है? ये BSNL की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो देश में किसके पैसे से बनी थी? जनता के पैसे से। और जिस दिन वंदे भारत हो, तेजस जैसे ट्रेन हो, हालांकि ऑक्यूपेंसी करीब करीब 30% ही है उन ट्रेनों में, क्योंकि किराया 3 गुना है, लेकिन जिस दिन सारा कुछ बन के तैयार हो जाएगा, चमकदार ट्रेनें दौड़नी शुरू हो जाएगी, वो रेलवे को जब प्राइवेट हाथों में दिया जाएगा, तो वो पैसा किसका होगा? जनता का होगा। और मैनेज कौन करेगा? संपत्ति किसकी हो जाएगी? रेल की संपत्ति आपकी नहीं, अदानी अंबानी की संपत्ति होगी। इसी तरह से BSNL जो आज ये लोग चिल्ला रहे हैं यहाँ पे, राजस्थान के हो मैं देख रहा था, और जगह जगह के अलग अलग स्टेट से आप लोग आए हैं, आप लोग कर्नाटका से आए हैं।
अभी आप
मुझे मुझे एक साल सवाल का जवाब दीजिए, मैं आपसे एक जवाब मांगूंगा। मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए कि 2014 से पहले क्या ऐसी चीज थी जो उस वक्त की सरकार बेच रही थी, जो मोदी जी गाना गा रहे थे, और कौन सी ऐसी चीज है जो आज बच रही है, ये बताइए।
आज तो कोई चीज़ बच नहीं रही है। अभी आप
नहीं, उस वक्त क्या बिक, बिक रहा था मुझे ये बताइए।
2014 में, नो 2010 में हम 2000 में BSNL को प्राइवेट बनाया, I mean public sector unit बनाया।
हाँ, क्या बिक रहा था?
उस उस वक्त में भी हम बहुत लड़ाई किया क्योंकि हम गवर्नमेंट में रहना चाहते थे, we want to stay in the central government. मगर उस वक्त में हमारे को ज़बरदस्ती BSNL P public sector unit को लाया गया। बताया गया कि आपको अगर BSNL डीओटी में रहेगा तो आपको सरप्लस सेल में डाल देंगे, अंडमान निकोबार भेज देंगे और कहीं कहीं दूर भेज देंगे बोल के हमारे को डरा धमका के ये एक BSNL कंपनी बनाया और हम पूरे कर्मचारियों को इस कंपनी में लेके आए।
तो आसमान से उस वक्त गिर रहे थे तो खजूर पे लटक गए थे, ठीक है ना?
हाँ
अब अब सीधा आसमान से जमीन पे आ रहे हो ना,
हाँ, सही बात है, सही बात है।
I am right?
Yes yes.
क्योंकि आप अकेले नहीं हो। मैंने मैंने बहुत प्रोग्राम किया प्राइवेटाइजेशन के ऊपर पे, और मेरा सवाल आप जैसे इंप्लॉय से, चाहे BSNL हो, चाहे रेलवे हो, चाहे अलग अलग पीएसयू, जब प्राइवेटाइजेशन का ये दौर चल रहा है, सब जानते हैं कि उनकी नौकरी खतरे में है, तो लड़ाई अकेले क्यों लड़ते हैं? क्योंकि इस देश का जंग अब इतना आसान नहीं रह गया, अब जनता की आवाज इतनी आसान नहीं रह गई। किसानों को आपने देखा होगा, मजदूरों को देख लीजिए, तो इस जंग जब आसान नहीं है तो ऐसे जो अलग अलग लड़ोगे तो क्या फर्क पड़ता है सरकार को?
नहीं नहीं, आप सभी अभी इस आज आज अभी हम जो आए हैं सभी यूनियन साथ में, अकेले नहीं लड़ रहे। और ये अभी अभी तक BSNL प्राइवेट नहीं हुआ, सिर्फ एक ही कारण है कि हम सब यूनाइटेड है, हम सब साथ में ले रहे हैं और जॉइंट फोरम बनाया है।
BSNL
सब सब मेरा प्रिंसिपल अलग होगा, दूसरे का अलग होगा, पर ये मुद्दा तो एक ही है कि BSNL को बचाओ। ये आम आदमी की कंपनी है, टैक्स पेयर्स की कंपनी है, आप लोग टैक्स देके ये बनाया कंपनी, इसको रेडीमेड अडानी अंबानी को देने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा
सर एक मिनट, आपने एक बड़ी अच्छी बात बोली है कि हम लोगों को अभी तक प्राइवेट नहीं किया जा सका। जाली में मुर्गा देखा है ना, अभी आपका नंबर नहीं आया, जिस दिन आ जाएगा उस दिन।
नंबर नहीं, लड़ लड़ तो रहे।
हाँ।
आज देखो, आज रेलवे का हाल क्या हुआ है, बैंकों का हाल क्या हुआ, जब नहीं हो रहा था उनको मर्ज करके उनको खत्म करने चालू किया है। पेट्रोलियम पेट्रोलियम का क्या हालत हो रहा है, हर पब्लिक सेक्टर में सरकार प्राइवेट को लाने की कोशिश कर रहा है और उनको संपत्ति किसकी है? सरकार की, टैक्स पेयर्स की संपत्ति। अभी आज हमारे पास BSNL के पास साढ़े सात लाख किलोमीटर फाइबर है। ये डेटा जो चलता है वो फाइबर पे चलता है।
I know that, I understand
तो हाँ, तो इसलिए इनकी नज़र है हमारे फाइबर पे, BSNL के फाइबर के ऊपर। और हमारी जो जगह है लैंड, वो पूरे देश में सेंट्रली लोकेटेड है, हर जगह उस पर नज़र है। धीरे धीरे किराएदार बोल के घुस रहे हैं और कब्जा करने को, जैसे आपने कहा एक बार घुस के कब्जा करके बैठने के चक्कर, तो उसके खिलाफ हम आवाज़ उठा रहे हैं।
सर एक मेरा एक सवाल यहाँ पे है, बड़ा अहम सवाल है।
आजकल जानते हैं कि मौजूदा वक्त में मौजूदा सरकार यानी कि मोदी सरकार की IT cell हो या अलग अलग सोशल मीडिया पे हो, एक नैरेटिव सेट किया जाता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बारे में कि बहुत काम चोर हुआ करते थे, आज जब उनकी लगी है तो रोड पे चिल्ला रहे हैं। लेकिन इस भारत की जो गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉय है, अगर कोविड के टाइम में गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होते, जो सैंतालीस लाख लोगों की जान गई है अनऑफिशियली, वो सैंतालीस करोड़ हो जाता शायद।
सही
लेकिन आप लोगों के खिलाफ जो ये नैरेटिव सेट किया जाता है उससे कैसे लड़ोगे आप?
सरकार क्या चाहती है कि हम खत्म हो जाए, पर हम सब एकजुट होके लड़ रहे हैं इसके लिए। सरकार का जो पॉलिसी अभी देखिए आप, जो रिलायंस आए, दो भाइयों में लड़ाई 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 दिया, वो दुनिया मुट्ठी में बोल के चालू किया था छोटा सीडीएमए फ़ोन से, बाद में उसको ख़त्म कर दिया। अभी अंबानी ले लिया, अंबानी अभी क्या कर रहा है, पूरे सब देश में पहले फ्री में देना चालू किया, अभी रेट बढ़ा दिया, डबल ट्रिपल रेट कर दिया। अगर BSNL आएगा तो आम जनता को, आम आदमी को रेट एक ऑल्टरनेटिव मिलेगा कि है लड़ने के लिए, सस्ता मिलेगा दाम।
एक बात बोलूं मैं, गोदी मीडिया का नाम सुना है ना, वो तो बहुत फेमस है। आपके यूनियन में भी गोदी यूनियन है, जो दो भाइयों की लड़ाई की बात कर रहे हैं ना, आपके यूनियन में लड़वा देंगे। ये कहेगा ठीक है, हाँ
उसमें क्या हुआ, वो भी है, वो उसका जो अब हमारा जो रेफरेंडम हुआ था उसमें उसको मिला है पाँच परसेंट और बाकी जो नाइन्टी फाइव परसेंट है ये ये दिख रहे हैं, और वो पाँच परसेंट मोदी के गुण गाता है। आज भी वो हमारे साथ आने वाले थे, आए नहीं।
कहता है ना, मैं जानता हूं, मैं कहा ना, मैंने बहुत प्रोग्राम किया, बहुत यूनियन देखे, गोदी यूनियन भी देखे यहीं पे हमने।
हाँ, आए, बोल रहा हूँ ना, नहीं आए है, वो हमारे साथ में बोला करेगा, आए तो नहीं। तो ये चक्कर है, पर हम लड़ेंगे। और जब तक हम हम अभी जा रहे हैं पब्लिक के बीच में कि एक्चुअल में फैक्ट क्या हो रहा है, ये गोदी मीडिया जो दिखाती है वो सिर्फ प्रो गवर्नमेंट दिखाती है, एक्चुअल फैक्ट क्या है, किस तरीके से जो कहा गया है कि भाई आपको इतना करोड़ रुपए का पैकेज दिया है, एक्चुअल में कुछ पैकेज मिला नहीं है, स्पेक्ट्रम के नाम पे पैसा लिया है, स्पेक्ट्रम का पैसा दिया वापस, हमको एक्चुअल पैसा मिला। ये पब्लिक में एक दिखाना चाहती है कि हम इतना पैसा देने के बावजूद ये BSNL के कर्मचारी काम नहीं करते, ये डूब रहे हैं, इसलिए हम इसको प्राइवेट में दे रहे हैं।
नहीं, मैं एक चीज दर्शकों को बता दूं, जिस दिन BSNL अगर आज सही से जिंदा होती, कॉमा में है अभी, मैं ये कहूंगा इसको, अगर सही से BSNL चल रही होती ना, तो उदाहरण के लिए जो एक रुपए का आपको कॉल पड़ता होगा या मैसेज जो भी जोड़ लीजिए, अगर एक रुपया खर्चा है मोबाइल पे तो BSNL होती तो चवन्नी का खर्चा आपका हो जाता। इस यही वजह है आप BSNL में होके मोदी जी का फोटो लगा सकते हैं नहीं।
नहीं लगा सकते।
जी, जियो लॉन्च के दिन का याद है मोदी जी का फोटो?
वो तो वो तो हमने कहा पहले कि उन्होंने जब लॉन्च किया और क्या हुआ उस पर जब आवाज़ उठाया गया, पार्लियामेंट में आवाज़ उठाया गया, तो क्या किया, पाँच सौ रुपये का फाइन किया।
तो
पाँच सौ रुपये का।
वो एज पर रूल उतना ही, मैंने पढ़ा उसको, एज पर रूल उतना ही था। लेकिन एक बात बताइए कि कोई
कभी हमारे लिए ऐड नहीं किया, हमारे लिए कभी ऐड नहीं किया। BSNL कंपनी सरकार की कंपनी है, तो प्रमोट कौन करना चाहिए, सरकार ने करना चाहिए, सरकार प्रमोट नहीं करती है क्योंकि उनका एक हिडन एजेंडा है, हिडन एजेंडा
पर, पर, पर्दा हट गया ना कि अब सरकार किसको प्रमोट कर रही है, नजर नहीं आ रहा।
कर आ रहा है ना, वही तो बोल रहा हूँ, ये पब्लिक को मानना जरूरी है ना, पब्लिक को, पब्लिक के पास जाना।
देश के पहले प्रधानमंत्री ने बोले थे ये जो पब्लिक सेक्टर यूनिट है ये मॉडर्न इंडिया का टेम्पल्स है बोल के। पहले जो प्रधानमंत्री थे हमारे देश के, अभी ये प्रधानमंत्री हमारे प्रिय प्रधानमंत्री बोल रहे हैं ये पब्लिक सेक्टर यूनिट पैदा होता ही है मरने के लिए, कोई पैदा होते ही मर जाता है, कोई थोड़े दिन बाद मरता है। और तीसरी बात ये नहीं कही कि जो नहीं मरता उसको हम मार देंगे।
ये मोदी जी का वक्तव्य
आपने बड़ी अच्छी एक बात बोली है, एक बात सुन लीजिएगा मेरे से जाते जाते, जो पैदा करता है उसको ही मरने का गम होता है, जो पैदा ही कुछ नहीं किया उसको क्या पता मरने का गम क्या होता है। पहले ये बताओ मुझे।
आपका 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 बात सही है, सही है आपका बात, सही बात, सही बात, यार राइट।
हैं? बाप की संपत्ति अगर बेटा बेच लेना तो उसको बड़ा मजा आता है, जिस बाप ने उस संपत्ति को बनाई होती है ना उसको पता है दर्द कितना होता है।
और BSNL कर्मचारियों के बारे में आप तभी एक सवाल, एक क्वेश्चन सवाल पूछा था, जब भी बाढ़ आई है, भूकंप आया है, चाहे वो चेन्नई में हो या फ्लड हो, कहीं भी हो, केरल में हो, उत्तराखंड में हो, उधर केवल BSNL एम्प्लॉय ने आके कमर बांध के कस के काम किया है।
हाँ।
कोई प्राइवेट कंपनी वाला नहीं आया है। सब प्राइवेट कंपनी वाले अपनी दुकान बंद करके घर में बैठे थे। उस टाइम पे से केवल और केवल BSNL एम्प्लॉयज ने आके पब्लिक का काम किया है, सर्विस किया है।
खैर मैं तो इतना ही कह सकता हूं कि बहुत सारे प्रोग्राम आप लोगों को दिखाया है प्राइवेटाइजेशन पे। एक बात याद रखिएगा, आज अगर BSNL अगर चल रही होती ना तो जिओ का नामो निशान नहीं होता, और जिस दिन रेलवे प्राइवेट हो गई ना तो वही गेट पे तराजू लेके लाला का आदमी बैठा होगा कि पांच किलो सामान से ज्यादा अगर अंदर लेके घुस गए ना तो उसमें भी पैसे लगेंगे एयरपोर्ट की तरह पे। इसी तरह से देश में तमाम जो प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन की तरफ जो किया जा रहा है, अलग अलग बैंक तक को प्राइवेट किया जा रहा है। आज आप बैंक में आपके कितने चार्जेस कट रहे हैं आपको पता होगा, जबकि बैंक अभी पीएसयू है बहुत सारे, अठारह बैंक को बारह में तब्दील कर दिया गया। उसमें से भी कहा जा रहा है कि अब बैंक दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन अगर मोदी जी जीत गए तो वो भी बैंक को प्राइवेट कर दिया जाएगा। कहा जा रहा है एक एसबीआई बचेगा मात्र।
यूनियन मंच के जो डिक्लेरेशन।
उस बैंक के गेट की तरफ भी रास्ते से गुजरते हुए देख लिया ना तो पचास रुपए अकाउंट से कट जाएगा, उसमें भी वो ऐसा कुछ सिस्टम लगा देंगे। खैर आखिरी क्वेश्चन मेरा ये है कि आखिर ये लड़ाई ऑलमोस्ट जो खात्मे के कगार पे आपके BSNL नहीं है, बहुत सारे तो खत्म हो चुके हैं, बहुत सारे खात्मे के कगार पे हैं, क्या आपको लगता है कि BSNL के हजारों एम्प्लॉयज और मजदूर यूनियन जिनके साथ तो आप लोग खड़े हैं, सब लोग खड़े हैं, क्या इसको बचाने में कामयाब हो पाएगी?
जी sir, yes sir, BSNL employees union ने अपनी लड़ाई को अब केवल अपने तक ही सीमित नहीं कर रखा है, अब इस लड़ाई को किसानों के साथ जोड़ा है, सारे पब्लिक सेक्टर के साथ जोड़ा है, सारे ट्रेड यूनियन के साथ जोड़ा है और अब हम लोग संयुक्त लड़ाई लड़ने जा रहे हैं। अभी आपने देखा यहाँ पर इस हमारे संघर्ष में कि ए हमारे सी सी टू के और एटक के और हमारे अन्य किसान नेता भी इस लड़ाई का समर्थन कर रहे हैं और अब हम सबके साथ मिलकर के लड़ने जा रहे हैं और आने वाले दिन में इस पब्लिक सेक्टर को हम संयुक्त लड़ाई के माध्यम से बचा लेंगे।
चलिए बचा लेंगे, उम्मीद तो यही करते हैं कि इस भारत की संपदा जितने भी पीएसयू इस देश में है, ये देश नहीं बिकने दूंगा, उसके सबके आगे भारत, इंडिया, ये सब आपको लगा ही मिलेगा। जैसे कि भारत संचार निगम लिमिटेड, हर जगह आपको भारत या इंडिया लगा मिलेगा उस पीएसयू के नाम के पहले या बीच में। लेकिन आज उसी भारत को जब बेचा जा रहा है तो वो शख्स आके दोबारा गाना नहीं सुना सुनाता कभी, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, ये देश नहीं बिकने दूंगा, जनता ही खड़ा होकर रोड पे गा रही है।
यस।
नमस्कार।